So hello everyone, this is Ankit, welcome back to channel. एक इंपॉर्टेंट नोटिस निकल के आ रहा है आप सभी के लिए। राजस्थान में शिक्षक के पदों पर लगभग अड़तालीस हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती निकाली गई है। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। ये जो अड़तालीस हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती निकाली गई है, इसमें अप्लाई करने के लिए फ़ी क्या चाहिए, आखिर अप्लाई कब से कर पाएंगे आप, लास्ट डेट क्या रहेगी, आखिर इसका एग्जाम कब होगा, एलिजिबिलिटी में क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, आखिर ये जो अड़तालीस हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती है इसका जो पूरा सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा वो क्या रहेगा, वैकेंसी कितनी निकाली गई है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में मिलेगी। वीडियो को पूरा देखिएगा। तो देखिए, जो आपका रिक्रूटमेंट बोर्ड है वो है Rajasthan staff selection board. Third grade teacher primary teacher की ये पोस्ट है। टोटल अड़तालीस हज़ार वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए सैलरी यहाँ पे चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये तक की सैलरी आपको दी जाएगी। उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस इसका लास्ट डेट है। मोड ऑफ अप्लाई यहाँ पे ऑनलाइन है, केवल इसके लिए ऑनलाइन ही आवेदन करेंगे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लीजिए, जैसे एप्लीकेशन फ़ी क्या रहेगी, तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए चार सौ पचास रुपये फ़ी रहेगी, ओबीसी के लिए यहाँ पे तीन सौ पचास रुपये फ़ी रहेगी, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे दो सौ पचास रुपये फ़ी रहेगी। देखिए, फ़ीस का जो मोड रहेगा, पेमेंट का मोड जो रहेगा वो ऑनलाइन ही रहेगा। ये इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, ध्यान दीजिएगा। इवेंट आपका जो स्टार्ट हो रहा है, एप्लीकेशन जो स्टार्ट हो रहा है, अप्लाई डेट जो है वो है आपका इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बाईस। इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बाईस से आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। लास्ट डेट है आपकी उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस। तो इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बाईस से लेकर उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस के बीच में आप इसके लिए आवेदन करेंगे। एग्ज़ाम डेट भी इन्होंने दे दी है। अगले ही महीने जैसे ही रजिस्ट्रेशन ख़त्म होगा इसका, पच्चीस से अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तेईस को इसका जो एग्ज़ाम है वो करा लिया जाएगा। आगे और भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स देखिए, जैसे कि पोस्ट डिटेल्स, एलिजिबिलिटी और क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो सबसे पहले एलिजिबिलिटी में एज लिमिट आती है। तो एज लिमिट में आपकी जो एज है वो अठारह से चालीस साल के बीच में होनी चाहिए। अगर आपकी एज अठारह से चालीस साल के बीच में है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, अप्लाई कर पाओगे। पोस्ट नेम, दो पोस्ट है यहाँ पे, थर्ड ग्रेड लेवल वन और थर्ड ग्रेड टीचर लेवल टू। जो लेवल वन है उसमें जो वैकेंसी इक्कीस हज़ार है, लेवल टू में वैकेंसी यहाँ पे सत्ताईस हज़ार है। अब देखिए, लेवल वन के लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, लेवल टू के लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो लेवल वन के लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो B Ed B Ed plus REET qualified होना चाहिए। और लेवल टू के लिए यहाँ पे सत्ताईस हज़ार वैकेंसी है, जिसके लिए बी एड बी एड और रीट आपका क्वालिफाइड होना चाहिए। अगर ये क्वालिफाई है, अठारह से चालीस साल के बीच में आपकी उम्र है, तो आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। बाकी वैकेंसी को यहाँ पे डिवाइड किया गया, आप देख सकते हो क्लियर। आगे यहाँ पे देख लीजिए सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा। तो सिलेक्शन प्रोसीजर आपका सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और इसके बाद आपका मेडिकल एग्जाम होगा। क्लियर। एग्जाम पैटर्न आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन जब रिलीज़ किया जाएगा एक दो दिन में, तो मैं आपको समझा दूंगा कि इसका जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या रहने वाला है। अप्लाई करने के लिए इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। उस लिंक पे क्लिक करिए, फॉर्म आ जाएगा। जैसे ही फॉर्म आ जाएगा, डेट मैंने आपको बता दी है, फॉर्म फिल करिए, जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड करिए, फीस ज़रूर पे करिए। पे करने के बाद आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका प्रिंट निकाल लीजिए, आपका जो फॉर्म है वो भर जाएगा। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको इस भर्ती के बारे में दे दी है। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। जैसे इसका पूरा नोटिफिकेशन आ जाएगा मैं पूरे नोटिफिकेशन का वीडियो भी बना दूंगा।